गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? चलो आ रही है। ओके, कुछ इशू हो गया था माइक का। ओके, तो I hope आप सभी अच्छे होंगे। ओके ओके ठीक है ठीक है जी। तो हमारी जो एचपी की एनटी की सारथी सीरीज चल रही है, तो उसके रिगार्डिंग हम कुछ एमसीक्यूज लेकर आ रहे हैं, कुछ थ्योरी की वीडियोस लेकर आ रहे हैं। जैसे कुलदीप सर ने आपकी ज्योग्राफी इन्वायरमेंट कवर कर दी है, आपकी गांधीयन जो प्रिंसिपल्स हैं वो भी कवर कर दिए हैं संधू सर ने। तो उसी बेस पे, उसी की कंटिन्यूटी में हम हम कुछ एमसीक्यूज भी लेकर आ रहे हैं ता, ताकि आप डेली प्रैक्टिस कर सकें डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट से रिलेटेड कुछ ना कुछ एमसीक्यूज। तो कल मैं इन्वायरमेंट के एमसीक्यूज लेकर आई थी, आज मैं लेकर आई हूँ करंट अफेयर के रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज। अगेन टुमारो हमारा इन्वायरमेंट का सेकंड पार्ट होगा, ठीक है। तो इस बेस पे हम चलेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। जिसने भी O two I A S academy की ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो वो ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जितनी भी वीडियोस हो रही हैं उसके रिगार्डिंग जो पीडीएफ है आपको ऐप पर ही अवेलेबल रहेंगी, ठीक है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम कुछ क्वेश्चंस अपने कि consider the following statements regarding ambergris. Ambergris जो है आपका, उसके रिगार्डिंग आपको तीन स्टेटमेंट दी है, ठीक है। आपने बताना है इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट है कि ये एक वैक्सी सब्सटेंस होता है जो ओरिजिनेट करता है स्पर्म वेल के डाइजेस्टिव सिस्टम से, ठीक है। तो क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है? और सेकंड स्टेटमेंट है आपकी कि there is a ban on possession and trade of ambergris in India, U S A and Australia. तो इंडिया, यू एस ए और ऑस्ट्रेलिया में इस चीज का बैन है, इसकी ट्रेड हम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और तीसरा है कि ये परफ्यूम्स को बनाने के लिए यूज होता है। तो आपने बताना, ये दिसंबर के टाइम पे न्यूज में रहा था, तो आपने बताना है कि इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। हाँ जी, बताइए कि कौन सी स्टेटमेंट इसमें से करेक्ट है। D, very good Sachin. तो आपका जो एम्बरग्रिस होता है उसके रिगार्डिंग मैं आपको बता देती हूँ कि ये एक ऐसे कुछ सब्सटेंस सा होता है, ठीक है। और ये बनता कहाँ है? जो आपकी स्पर्म वेल्स होती हैं, ये आपकी स्पर्म वेल है, इसके डाइजेस्टिव सिस्टम में बनता है ये, ठीक है। और बनता क्यों है? कई बार ये जो स्पर्म वेल है ना, कोई हार्ड या शार्प ऑब्जेक्ट्स ले लेती है, या फिर कोई जो मेरीन एनिमल्स जिसको ये खाती है तो ज़्यादा क्वांटिटी में खा लेती है, इसकी वजह से इसके जो फीसेज हैं उसके थ्रू ये एक ऐसा वैक्सी सब्सटेंस पास होता है। और इस वैक्सी सब्सटेंस को हम एम्बरग्रिस कहते हैं। ये ग्रे एम्बर कलर का होता है, ठीक है। और कई बार हम इसको फ्लोटिंग गोल्ड भी कह देते हैं, क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा मॉनेटरी वैल्यू है, इसको ट्रेड किया जाता है, ठीक है। लेकिन इंडिया वाले इस चीज़ को नहीं ट्रेड करते हैं, ये यूज कहाँ पे होता है? आपके मेडिसिन्स में यूज होता है और आपकी परफ्यूम्स की जो फ्रेग्रेंस है उसको स्टेबलाइज करने के लिए एम्बरग्रिस यूज होता है, ठीक है। तो आपका जो स्पर्म वेल्स है उसके रिगार्डिंग बता देती हूँ कि जो आई U C N है, International Union for Conservation of Nature है, वो अपनी रेड लिस्ट निकालती है जिसमें वो नाइन कैटेगरीज में, ये मैंने आपको बताया हुआ है ऑलरेडी कि नाइन कैटेगरीज में हर एक एनिमल स्पीशीज को डालती है, ठीक है। एनिमल हो गया, बर्ड स्पीशीज को डालती है कि वो किस कैटेगरी में है। तो ये स्पर्म वेल्स जो हैं वल्नरेबल कैटेगरी में आते हैं और जो साइट्स है आपकी ये भी इंटरनेशनल कन्वेंशन है ताकि हम इंडेंजर्ड स्पीशीज की ट्रेड ना कर सकें। उसके भी कुछ ना कुछ अपेंडिक्स होते हैं, तो उन्होंने भी अपेंडिक्स वन में इसको डाला हुआ है ताकि इसकी ट्रेड को बैन किया जा सके। नेक्स्ट है आपका वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो नाइनटीन सेवेंटी टू वाला था, उन्होंने इसको शेड्यूल वन में डाला हुआ है, ठीक है, इसको कंजर्व करने के लिए या फिर इसकी ट्रेड ताकि ना हो सके। I hope आपको एम्बरग्रिस के रिगार्डिंग समझ आया होगा कि ये होता क्या है, ठीक है। अगर आपको पेपर में आ जाए कि एम्बरग्रिस से रिलेटेड ये किससे रिलेटेड है, ठीक है, तो आप आइडेंटिफाई कर पाओगे वहां पे। नेक्स्ट है आपका कि आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के रिगार्डिंग आपको दो स्टेटमेंट्स दी हैं, आपने बताना है कि इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। तो पीएमजे जो योजना है उसके रिगार्डिंग है कि ये हेल्थ कवर प्रोवाइड करती है फाइव लैक्स का पर फैमिली पर ईयर, मतलब एक साल में एक फैमिली को पांच लाख रुपए दिए जाते हैं। किस चीज के लिए? प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी केयर हॉस्पिटलाइजेशन के लिए, ठीक है। दूसरी स्टेटमेंट है कि इसकी वजह से it envisions to help mitigate catastrophic medical expenditure, जो भी हमारा दवाइयों से रिलेटेड जो एक्सपेंडिचर होता है उसके रिगार्डिंग ये मिटिगेट करता है, मतलब उसको बचाने की कोशिश करता है, ठीक है, आउट ऑफ पॉकेट जो आपका हेल्थ के ऊपर एक्सपेंडिचर होता है उसको, ठीक है। और इसके अंदर जो आपका डेंगू है और कोविड नाइनटीन जैसी बीमारियां वो भी इसके अंदर इंक्लूड की गई है कि इसके अंदर जो भी इससे रिलेटेड खर्चा होगा तो हम उसको भी कवर करेंगे। तो आपने बताना है कि इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। हाँ जी, बता सकते हो आपकी कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है पीएमजे के रिगार्डिंग? ठीक है, हम इसको एक बार देख लेते हैं कि जो फर्स्ट स्टेटमेंट है आपकी कि वो पांच लाख रुपया प्रोवाइड करते हैं पर फैमिली पर ईयर, यहां तक तो बिल्कुल सही है, लेकिन वो प्राइमरी हेल्थ केयर हॉस्पिटलाइजेशन के लिए पांच लाख रुपया नहीं प्रोवाइड करते, वो सिर्फ सेकेंडरी और टर्शरी केयर हॉस्पिटलाइजेशन के लिए ही ये इंश्योरेंस प्रोवाइड करते हैं। सी फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाएगी, इसीलिए आपका बोथ आंसर नहीं बनेगा, ठीक है। तो इसका आंसर बनेगा टू ओनली, क्योंकि आपकी जो जन आरोग्य योजना है उसमें प्राइमरी केयर हॉस्पिटलाइजेशन कवर नहीं होती। अब प्राइमरी केयर हॉस्पिटलाइजेशन होती क्या है, मतलब जैसे आपको नॉर्मली डे टू डे में बुखार हो जाता है, खांसी जुकाम हो जाता है, उसकी वजह से जो दवाइयों के खर्चे आते हैं तो वो इसके अंदर इंक्लूडेड नहीं है।
इसमें सिर्फ सेकेंडरी और टर्शरी केयर हॉस्पिटलाइजेशन इंक्लूडेड है। इसका मतलब जो जिसके लिए आपको कोई स्पेशलिस्ट चाहिए, फॉर एग्जाम्पल आपको हार्ट की डिजीज के लिए कार्डियोलॉजिस्ट चाहिए, है ना, तो इसमें वो सेकेंडरी केयर हॉस्पिटलाइजेशन होती है। और टर्शरी केयर का मतलब होता है कि बहुत ही ज़्यादा स्पेशलाइजेशन, फॉर एग्जाम्पल आपको सर्जरी करवाने के लिए हार्ट की, है ना, उसमें खर्चे आ जाते हैं, तो इसमें सिर्फ सेकेंडरी और टर्शरी केयर हॉस्पिटलाइजेशन को ही कवर किया जाता है। लेकिन रिसेंटली जो हमारी मिनिस्ट्री है उन्होंने डेंगू और कोविड नाइन्टीन को भी पीएमजे के अंदर इंक्लूड कर दिया गया है, क्योंकि ये रिसेंटली न्यूज़ में था, तो इसीलिए आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि डेंगू और कोविड नाइन्टीन के रिगार्डिंग जो भी खर्चा होगा तो वो भी इसमें प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपको दिया है कि ये world largest health insurance scheme है जो कि गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, फाइनेंस करती है। इसमें फाइव लैक्स पर फैमिली दिया जाता है पर ईयर के लिए, सेकेंडरी और टर्शरी केयर हॉस्पिटलाइजेशन के लिए ही दिया जाता है। ठीक है, और इसमें जो हाउस होल्ड है जिनको ये पैसे मिलेंगे वो रिकॉग्नाइज कैसे होते हैं, तो वो सोशियो इकोनॉमिक जो कास्ट सेंसेस हुआ था उसके रिगार्डिंग जो भी डिप्राइव्ड क्लासेस हैं या फिर जो भी जिनका एक ऑक्यूपेशनल क्राइटेरिया सेट कर दिया जाता है कि इतनी जो पर एनम इतने आपकी इनकम होनी चाहिए, तो वो एक क्राइटेरिया सेट कर दिया जाता है। ठीक है, तो ये बहुत सारी इंडियन फैमिलीज को पावर्टी से निकालने के लिए एक स्कीम है ताकि उनका जो आउट ऑफ एक्सपेंडिचर है हेल्थ केयर के ऊपर वो ना हो सके। ठीक है, I hope आपको इसकी कंडीशंस पता चली होंगी पीएमजे की। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इमेजिंग एक्सरे पोलैरीमीटर एक्सप्लोरर। तो रिसेंटली ये न्यूज में था, तो उसके रिगार्डिंग आपको दो स्टेटमेंट्स दी हैं, आपने बताना है इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट स्टेटमेंट है आपकी कि it aims to understand how X-ray emission is produced in astrophysical objects specially under extreme physical condition. इसका मतलब ये है कि ये एक ऐसा एक्सप्लोरर है, ऐसा पोलैरीमीटर है जो कि क्या करेगा, जो भी आपके स्पेस में कोई भी एक्सरे एमिट हुए हैं उनको रिकॉग्नाइज कर पाएगा। ठीक है, सेकेंड स्टेटमेंट है आपकी कि it was developed by NASA partnering with Italian space agency. तो ये किसने डेवलप किया है? ठीक है, तो आपने बताना है इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। हाँ जी, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट होएगी इसमें से? देखो, जब भी आप कोई क्वेश्चन पढ़ना शुरू करो ना तो आपको एक उस क्वेश्चन का ओवरव्यू सा लेना चाहिए पहले पहले ही उसको डेप्थ में नहीं पढ़ने पढ़ने लग जाना कि भाई it aims to understand, ऐसे नहीं पढ़ने लग जाना। पहले आपने इसका ओवरव्यू देखना है कि ये क्या स्टेटमेंट्स दे रहा है, किसके रिगार्डिंग दे रहा है और ये क्वेश्चन पूछ क्या रहा है। ठीक है, तभी जब भी हम कोई क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं तो हम इसी वे से कर रहे हैं कि पहले हमने उसकी ये पढ़ी, फिर उसके बाद हमने देखा कि ये करेक्ट पूछ रहा है या इनकरेक्ट पूछ रहा है, उसके बाद हम स्टेटमेंट्स के अंदर गए हैं। हाँ जी, तो क्या ऑप्शन बनेगा इसका? A. Let me check.
तो आपका इसकी जो दोनों स्टेटमेंट है वो करेक्ट हैं। जो आपका एक्सरे पोलैरीमीटर है वो कुछ ऐसा दिखता है और इसमें जो भी आपके स्पेस में जैसे कोई ब्लैक होल हो गया या न्यूट्रॉन स्टार हो गया या पल्सर विंड्स होगी आपके जो नेबुला से एमिट करती हैं, ठीक है, उसमें से अगर कोई भी आपकी एक्सरे निकल रही है तो ये पोलैरीमीटर उस एक्सरे को आइडेंटिफाई करेगा और ताकि हमें ये पता चल सके कि यूनिवर्स का ओरिजिन के रिगार्डिंग हम इसको डिटेक्ट कर सकें, ठीक है। अभी भी हम थोड़ी उसमें है ना कि भाई यूनिवर्स कैसे बना था, क्या बना था, है ना, तो उसके रिगार्डिंग हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो एक्सरे पोलैरीमीटर एक्सरे जो एमिट हुई है एक्सट्रीम फिजिकल कंडीशन में उनको रिकॉग्नाइज करता है। और ये डेवलप किसने किया था? नासा ने डेवलप किया था इटालियन इटालियन स्पेस एजेंसी के साथ मिलकर। लेकिन ये लॉन्च किसने किया है? लॉन्च किया है स्पेस एक्स ने। जो स्पेस है, स्पेस एक्स है आपकी स्पेस एक्सप्लोरेशन की एक कंपनी है जो कि एलन मस्क ने बनाई थी और ये अमेरिका की एक कंपनी है। तो इन्होंने ये लॉन्च किया है कैनेडी स्पेस सेंटर से, ठीक है। आपने इतनी थोड़ी थोड़ी चीजें याद रखनी है एक्सरे पोलैरीमीटर एक्सप्लोरर के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बर्ड फ्लू के रिगार्डिंग कि बर्ड फ्लू को हम एवियन इन्फ्लुएंजा भी कहते हैं और वो सिर्फ स्पीशीज ऑफ बर्ड को ही अफेक्ट करता है, ठीक है, and not other species of mammals, बाकी की मैमल्स की अदर स्पीशीज को ये अफेक्ट नहीं करता। सेकेंड स्टेटमेंट है आपकी कि the type A influenza virus जो है वो जूनोटिक है, मतलब they do not affect humans. तो आपने बताना है कि क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। तो आपने बताना है इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। हाँ जी, जो आपका बर्ड फ्लू है उसको, बर्ड को बेसिकली बर्ड्स का जो साइंटिफिक नेम होता है वो एव्स होता है, ठीक है। तो बर्ड फ्लू को हम एवियन इन्फ्लुएंजा भी कहते हैं और ये बर्ड स्पीशीज को ही अफेक्ट करता है, बाकी की मैमल स्पीशीज को ये अफेक्ट नहीं करता। तो ये वाली स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल सही है। और जो सेकंड स्टेटमेंट है कि इन्फ्लुएंजा की टाइप्स होती है ना, जैसे A B C D types होती है उनकी, ठीक है। Uh, इसमें से आपकी हाँ जी डी बन, ए बनेगा इसका बेसिकली, क्योंकि आपकी फर्स्ट स्टेटमेंट तो करेक्ट है ना, डी नहीं हो सकता तो, ठीक है। और सेकंड स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट है क्योंकि जूनोटिक डिजीज का मतलब ही क्या होता है? जूनोटिक डिजीज का मतलब ऐसी डिजीज जो जानवरों से इंसानों में फैल जाए, ठीक है, उसको हम जूनोटिक डिजीज कहते हैं। तो इन्होंने बोला है कि ऐसी जूनोटिक डिजीज है that do not affect humans, तो ये कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट्स होगी, है ना, तो इसीलिए आपकी सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाएगी और इसका आंसर बनेगा A, that is one only. एक बार देख लेते हैं हम बर्ड फ्लू के बारे में। रिसेंटली आउटब्रेक हुआ था इसका अल्पुजा में, ये एक सिटी है केरला की, ठीक है, तो वहां पे इसका आउटब्रेक हुआ था। तो जो एवियन इन्फ्लुएंजा ये एक कॉन्टेजियस वायरल डिजीज है, तो आपको ये भी पूछा जा सकता है कि जो बर्ड फ्लू है वो बैक्टीरियल डिजीज है या फिर एक वायरल डिजीज है या फिर कौन सी डिजीज है, किस टाइप की डिजीज है, ठीक है।
तो आपने याद रखना है कि ये वायरल डिजीज है और ये ज्यादातर बर्ड्स को ही अफेक्ट करता है। एवियन इन्फ्लुएंजा की बात कर रही हूं मैं, ठीक है। ओके, जो आपका इन्फ्लुएंजा वायरस है वो चार तरह का होता है, A B C and D, ठीक है। इसमें से अगर इन्फ्लुएंजा वायरस बर्ड को हो जाए तो हम उसको कह देते हैं एवियन इन्फ्लुएंजा, ठीक है। लेकिन ये इन्फ्लुएंजा वायरस जो है बाकियों को भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल जो इन्फ्लुएंजा ए वायरस है आपका वो मैमल्स को भी हो सकता है, ठीक है, ह्यूमंस को, पिग्स को भी हो सकता है। लेकिन जो हमने यहाँ पे पहली स्टेटमेंट की बात करी थी ना कि बर्ड इन्फ्लुएंजा क्या ह्यूमंस तक या मैमल्स को हो सकता है, तो अगर एक बार इन्फ्लुएंजा आपके बर्ड को हो जाए तो वो मैमल्स को नहीं फैलता है, ठीक है, वो बर्ड्स तक ही रहता है। लेकिन अगर मैं इन्फ्लुएंजा ए वायरस की बात करूं तो वो मैमल्स को भी होता है, ह्यूमंस को भी होता है, पिग्स वगैरह इन सबको होता है। जो बी और सी वायरस है वो प्राइमरीली ह्यूमंस को अफेक्ट करता है और जो इन्फ्लुएंजा डी वायरस है वो कैटल और पिग्स को अफेक्ट करता है। इसमें से जो ए इन्फ्लुएंजा वायरस है वो जूनोटिक होता है, that means ये एनिमल्स से ह्यूमंस को इन्फेक्ट कर सकता है, ठीक है। और बाकी आपके जो ए, एवियन इन्फ्लुएंजा है उसके रिगार्डिंग अलग अलग टाइप्स दी हुई हैं कि कौन कौन सी एवियन इन्फ्लुएंजा की सब टाइप्स हैं, जैसे एच फाइव एन वन ये जो बर्ड फ्लू है ये हो चुका है, एच सेवन एन नाइन हो गया, एच नाइन एन टू। यहाँ पे जो एच और एन है ना ये हीमोग्लूटिनिन और न्यूरा अमेनिडीज है, ठीक है। तो उसके रिगार्डिंग बर्ड फ्लू को डिफाइन किया जाता है कि इसके अंदर कितने हीमोग्लूटिनिन प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये आपने उसकी डिटेल में नहीं जाना, बस आपको पता होना चाहिए कि बर्ड फ्लू होता क्या है और इन्फ्लुएंजा वायरस क्या है, उसकी क्या टाइप्स हैं, ये किस किस को हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, with reference to Guru Tegh Bahadur consider the following statements. तो उसके रिगार्डिंग आपको तीन स्टेटमेंट्स दी हैं, आपने बताना है इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। जो आपके गुरु तेग बहादुर जी हैं उनके रिगार्डिंग स्टेटमेंट्स हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट है कि उनको दिल्ली में एग्जीक्यूट किया गया था by Mughal emperor Aurangzeb. Second statement है आपकी it he led to transformation of Sikh community into military community. जो आपके सोल्जर सेंट्स हैं, जो सिख कम्युनिटी वॉरियर्स जो बन गए हैं, जैसे निहांग्स वगैरह होते हैं, तो इन्होंने ही ये ट्रांसफॉर्मेशन करी थी, इन्होंने ही ये सबसे पहले शुरू किया था। थर्ड है कि उन्होंने आनंदपुर साहिब को फाउंड किया है। तो आपने बताना है इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। हाँ जी, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है इसमें से? ठीक है, हम देखते हैं जो गुरु तेग बहादुर जी हैं उन्होंने सबसे पहली बात ये मिलिट्री कम्युनिटी को शुरू नहीं किया था, ये आपके हरगोबिंद सिंह ने किया था, ठीक है। गुरु हरगोबिंद जी हैं जो, उन्होंने किया था ये। तो आपकी सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो जाएगी। बाकी उनको एग्जीक्यूट किया गया था औरंगजेब के द्वारा और उन्होंने आनंदपुर साहिब भी फाउंड किया था। तो यहाँ पे आपकी फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है। एक बार गुरु तेग बहादुर जी के बारे में देख लेते हैं हम। ये हमारे नाइन्थ सिख गुरु हैं, ठीक है, जिनको हम प्रोटेक्टर ऑफ ह्यूमैनिटी भी कहते हैं। इसमें इसको पंजाबी में सृष्टि दी चादर कहते हैं।
ठीक है। तो उनकी उनकी जो राइटिंग्स है बेसिकली वो गुरु ग्रंथ साहिब में ऐड की गई हैं। बाकी उन्होंने बहुत सारे प्रीचिंग सेंटर्स भी शुरू किए थे और इन्होंने जो आनंदपुर साहिब है उसको भी फाउंड किया था। और जो आनंदपुर साहिब है उसको पहले छक नानकी के नाम से जाना जाता था, ठीक है, छक नानकी के नाम से जाना जाता था। और औरंगजेब जो है आपका, उन्होंने इनको दिल्ली में एग्जीक्यूट किया था। औरंगजेब आपको पता होगा, औरंगजेब कौन था? शाहजहां का बेटा जो कि जहांगीर का था और अकबर का, ये हम बचपन से पढ़ते आ रहे थे कि अकबर का बेटा जहांगीर, फिर उसका बेटा शाहजहां और उसका औरंगजेब, है ना, ठीक है। तो जो हर गोबिंद जी हैं उनके रिगार्डिंग उन्होंने ये एक पर्टिकुलर कम्युनिटी शुरू की थी और उन्होंने और चीज़ें करी थी, जैसे कि उन्होंने जहांगीर और शाहजहां के अगेंस्ट वॉर वेज किया था, ठीक है। और ये हमारे सिक्स्थ गुरु हैं और इन्होंने अकाल तख्त को भी बनाया था। जो आपका अकाल तख्त होता है ना, वो जो हमारा दरबार साहिब है उसके सामने जो एक सीट होती है आपकी, ठीक है, पावर वाली, मतलब एक थ्रोन होता है जहां पे ये गुरु गोबिंद गुरु हर गोबिंद जी बैठते थे, ठीक है। उन्होंने अकाल तख्त को भी फोर्टिफाई किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के रिगार्डिंग, ठीक है, कुछ स्टेटमेंट्स दी हैं और आपने आइडेंटिफाई करना है इसमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ठीक है। तो आपकी जो प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण है उसके रिगार्डिंग है कि it aims to provide pakka house with basic amenities to all rural families. जो भी आपका ग्रामीण है, हमें पता है कि ये रूरल से रिलेटेड होता है, ऐसे ही एक अर्बन वाला भी शुरू हुआ है, ठीक है, जो अर्बन वाली मिनिस्ट्री ने शुरू किया है। तो रूरल फैमिलीज के अंदर पक्का हाउस देने के लिए ये एम करता है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है आपकी कि beneficiary will be identified by three stage validation process. इसमें जो बेनिफिशियरी है कि किसको ये घर प्रोवाइड होगा, तो ये तीन स्टेज वैलिडेशन प्रोसेस के थ्रू हम आइडेंटिफाई करते हैं। कौन कौन सी? सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसेस, ग्राम सभा और जियो टैगिंग, ठीक है, इसके रिगार्डिंग हम उनको आइडेंटिफाई करते हैं। तो आपने बताना है कौन सी स्टेटमेंट इसमें से इनकरेक्ट है, इनकरेक्ट पूछा हुआ है, ये ध्यान रखना है। सिक्स्थ का डी, डी वेरी गुड। आपकी दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगी और आपका इसका जो आंसर बनेगा वो डी बनेगा, क्योंकि इसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट कोई भी नहीं है, ठीक है। ओके, तो आपके हम इसके बारे में देख लेते हैं, जस्ट वेट। हाँ जी, प्र, प्रधानमंत्री आवास योजना जो ग्रामीण वाली है वो उनका ऑब्जेक्टिव है कि हम दो हज़ार बाईस तक हाउसिंग फॉर ऑल सबको घर प्रोवाइड करेंगे, पक्के घर देंगे, ठीक है। आपकी जो पहली इंदिरा इंदिरा आवास योजना चल रही थी उसको ही दोबारा से दो हज़ार सोलह में रीस्ट्रक्चर कर दिया गया और इसको बना दिया गया प्रधानमंत्री आवास योजना, ठीक है। जो आपकी ग्रामीण वाली आवास योजना है वो कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च की है? वो रूरल डेवलपमेंट वाली मिनिस्ट्री ने लॉन्च की है। जो आपकी अर्बन वाली आवास योजना है वो आपने याद रखना है, वो जो अर्बन वाली मिनिस्ट्री है उसने लॉन्च करी है।
ठीक है, इसका एम ये है कि हम पक्का हाउस प्रोवाइड करेंगे और जो बेसिक एमिनिटीज हैं, टॉयलेट्स वगैरह हैं, उन सबको प्रोवाइड करेंगे मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक। इसके लिए अगर मुझे बेनिफिशरीज को आइडेंटिफाई करना है कि किस किस को ये घर मिलेगा, तो मैं तीन तरीके से उसको आइडेंटिफाई करूंगी। एक तो दो हज़ार ग्यारह का जो सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस हुआ था उसके रिगार्डिंग, दूसरा है ग्राम सभा के रिगार्डिंग और तीसरा है जियो टैगिंग के रिगार्डिंग। इन तीन स्टेजेस के थ्रू मैं अपने बेनिफिशरीज को आइडेंटिफाई करूंगी कि किस किस को ये घर मैं, किस किस को गवर्नमेंट ये घर प्रोवाइड करेगी। ठीक है, और बेनिफिशरीज हैं है कौन, जो S C S T category से बिलोंग करते हैं, फ्री बॉन्डेड लेबरर्स हैं, तो ये इनके बेनिफिशरीज हो गया। इसमें जो कॉस्ट शेयरिंग है कि कितनी कॉस्ट कौन प्रोवाइड करेगा, तो वो है आपकी सिक्सटी फोर्टी। ठीक है, आपकी जो सिक्सटी परसेंट कॉस्ट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी और फोर्टी परसेंट जो कॉस्ट है वो स्टेट गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी। और कहाँ पे, प्लेन एरियाज में, जितने भी प्लेन एरियाज हैं अगर वहां पर घर बनने हैं तो साठ परसेंट खर्चा सरकार उठाएगी, सेंट्रल गवर्नमेंट उठाएगी, और चालीस परसेंट जो खर्चा है वो स्टेट गवर्नमेंट उठाएगी। ठीक है, अगर मैं हिली स्टेट्स की बात करूं तो वहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट नाइन्टी परसेंट इसको खर्चा उठाएगी और दस परसेंट आपका जो स्टेट है वो उठाएंगी। ठीक है, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका हॉर्नबिल फेस्टिवल से रिलेटेड जो अभी रिसेंटली हुआ था, तो उसके रिगार्डिंग आपको दो स्टेटमेंट्स दी हैं, आपने इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। फर्स्ट स्टेटमेंट है आपकी कि it is organised by state government of Nagaland, कि ये नागालैंड की स्टेट गवर्नमेंट ने ऑर्गेनाइज किया था ताकि वो अपने स्टेट में टूरिज्म को प्रमोट कर सकें। सेकंड क्वेश्चन है आपका the start of this festival also marks Nagaland statehood day, कि जब इस फेस्टिवल का स्टार्ट होता है तो उस दिन आपका नागालैंड स्टेटहुड डे भी मनाया जाता है। तो आपने इसमें से आइडेंटिफाई करना है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। हाँ जी, बता सकते हो आप मुझे इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? सी। ठीक है, आपकी दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट हैं। जो आपका नागालैंड नागालैंड है वो नाइनटीन सिक्सटी थ्री में फर्स्ट दिसंबर को बना था। ठीक है, नागालैंड जो स्टेट है वो एक दिसंबर नाइनटीन सिक्सटी थ्री में बनी थी और जो आपका हॉर्नबिल फेस्टिवल है वो भी एक दिसंबर से ही शुरू होता है। तो ये दस दिन के लिए ये फेस्टिवल मनाया जाता है और इस फेस्टिवल का जो स्टार्ट है वो नागाल नागालैंड स्टेटहुड डे से है। ठीक है, बाकी इसको फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स भी कहते हैं, दस दिन का होता है और इसका जो नाम है फेस्टिवल का वो हमारी जो हॉर्नबिल बर्ड है उसके ऊपर रखा गया है, क्योंकि जो हॉर्नबिल बर्ड है वो अपने बहुत अलग अलग तरह के कलर्स दिखाती है। ठीक है, तो ऐसे ही जो नागालैंड स्टेट है उसमें जो टूरिज्म है या उनका जो कल्चर है वो इस फेस्टिवल के थ्रू दिखाया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये हॉर्नबिल फेस्टिवल हो रहा है। ओके, बाकी नागालैंड के रिगार्डिंग मैं आपको बता दूं कि जो नागालैंड है आपकी वो यहाँ पर लाई करती है, इसकी जो कैपिटल है वो कोहिमा है। और नागालैंड किस किस को बॉर्डर करती है? अरुणाचल प्रदेश हो गया, असम हो गया और मणिपुर हो गया, ठीक है, इसको बॉर्डर करती है। यहाँ से आप बाकी की जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं आप उनको भी रिकॉग्नाइज करो और अच्छे से इनको लर्न करके जाना है, ठीक है। जैसे अरुणाचल प्रदेश उसकी होगी कैपिटल ईटानगर, असम दिसपुर, तो ये डायरेक्टली पूछ जाते हैं और बच्चे थोड़े इस चीज में कंफ्यूज भी हो जाते हैं, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जो आपका प्रोजेक्ट रिहैब शुरू हुआ था उसके रिगार्डिंग आपको दो स्टेटमेंट्स दी हैं, आपने बताना है इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। रिहैब प्रोजेक्ट है तो उसके रिगार्डिंग है कि it is intended to create bee fences. जो आपके बी फेंसेस होते हैं, मतलब जो बीज होती हैं, मधुमक्खियां होती हैं, उनके फेंसेस बनाए जाते हैं। मतलब जैसे एक मधुमक्खी का बॉक्स है तो यहाँ पे एक फेंस बना दी, ऐसे ही ऐसे करके बी फेंसेस बनाए जाते हैं ताकि हम एलिफेंट और ह्यूमन के कॉन्फ्लिक्ट को रिड्यूस कर सकें। मतलब जो एलिफेंट्स ह्यूमंस के कॉन्फ्लिक्ट में आ रहे हैं ना, जंगलों से बाहर जो एलिफेंट आ रहे हैं और उनकी जो है क्योंकि हैबिटेट डिस्ट्रॉय हो चुकी है, तो उसको रिड्यूस करने के लिए है ये। सेकंड है कि ये वाला जो मिशन है वो Khadi and village industry commission ने लॉन्च किया था, तो आपने बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। बिल्कुल जी, एट्थ का सी ऑप्शन है, दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। आपका जो प्रोजेक्ट रिहैब है उसके रिगार्डिंग मैं आपको बता देती हूँ कि ये के वी आई सी ने लॉन्च किया है। के वी आई सी है क्या आपकी? के वी आई सी है Khadi and village industry commission, ठीक है। ये जो कमीशन है आपका ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है, आप बता सकते हो मुझे? ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिया जाता है कि बताओ जो के वी आई सी है वो कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है। तब तक आप बताओ मुझे आंसर, मैं आपको आगे बताती हूँ। तो ये जो प्रोजेक्ट है वो बी फेंसेस, इसमें बी फेंसेस बनाए जाएंगे। मतलब जैसे मान लो ये एक कोई फॉरेस्ट है और इस फॉरेस्ट से ये वाला आपका ह्यूमन वाला एरिया जहाँ पे ह्यूमंस रहते हैं वो एरिया शुरू हो रहा है, तो यहाँ पे हम इसके आसपास फेंस क्रिएट करेंगे, ठीक है, इस फॉरेस्ट के आसपास, ताकि जो एलिफेंट्स हैं वो इस एरिया से बाहर ना आए और ह्यूमन के कॉन्फ्लिक्ट में ना आए। तो इसको फेंस करने के लिए के वी आई सी ने क्या किया, ऐसे बड़े बड़े बॉक्सेस से बना दिए, ठीक है, और उस बॉक्सेस के यहाँ पे ऐसे फेंस लगा दी, ठीक है। इस बॉक्सेस के अंदर थी क्या, इस बॉक्सेस के अंदर हनी बीज थी, तो इससे क्या होएगा, बहुत सारा हनी भी प्रोड्यूस होएगा और ये फार्मर्स को अपनी इनकम जनरेट करने के लिए हेल्प करेगा, ठीक है। और दूसरी बात, एक तरह से फेंस भी फेंस भी क्रिएट हो गई है ताकि जो एलिफेंट है वो ह्यूमन के कॉन्फ्लिक्ट में ना आए, ठीक है। तो ये के वी आई सी का मिशन था। के वी आई सी का जो नेशनल हनी मिशन है उसके अंडर ये एक मिशन था ताकि हम हनी की प्रोडक्शन को इंक्रीज करें और फार्मर की इनकम को बढ़ा सकें। बाकी ये जो फेंसिंग सिस्टम है ये बहुत ही ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है। इसमें फेंसिंग करने के लिए, एक जगह की फेंसिंग करने के लिए बड़ी बड़ी ट्रेंचेस नहीं खोदनी पड़ती हैं। तो इसके रिगार्डिंग प्रोजेक्ट रिहैब के रिगार्डिंग I hope आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है? एम एस एम ई, बिल्कुल, micro small and medium enterprises ministry के अंडर आता है ये, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका लेसर लेसर फ्लोरिकन। इसके रिगार्डिंग आपको दो स्टेटमेंट्स दी हैं और आपने इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है कि लेसन लेसर फ्लोरी फ्लोरिकन जो है उसको हम खरमोर भी कहते हैं, ये बस्टर्ड फैमिली की स्मॉलेस्ट बर्ड है, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट है आपकी कि ये वल्नरेबल कैटेगरी में है आई U C N की, तो आपने इसके रिगार्डिंग बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। रिसेंटली अभी न्यूज में थी, तो आपको जो जो भी स्पीशीज न्यूज में होती हैं उसके रिगार्डिंग आपसे पूछ लिया जाता है कि बताओ ये कौन सी आई U C N की कौन सी कैटेगरी में लाई करती हैं, ठीक है, ये बर्ड है, मैमल है या क्या है। ओके, तो देख लेते हैं हम। जो आपकी लेसर फ्लोरिकन है वो कुछ ऐसी दिखती है, ये एक बर्ड है जो कि वल्नरेबल कैटेगरी में नहीं है, ये आई U C N की इंडेंजर्ड कैटेगरी में है, ठीक है। इसको हम लिख भी कहते हैं और खरमोर भी कहते हैं, और ये बस्टर्ड फैमिली की सबसे स्मॉलेस्ट बर्ड है। बस्टर्ड फैमिली आपको पता होएगा जिस जिससे जो आपकी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, जो सबसे हैवीएस्ट बर्ड है, वो भी इसी इसी फैमिली की है। तो इसमें से सबसे स्मॉलेस्ट कौन है आपकी? लेसर फ्लोरिकन, ठीक है। नेक्स्ट है आई U C N category, इसकी इंडेंजर्ड है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में इसको शेड्यूल वन में डाला गया है और साइट्स में इसको अपेंडिक्स टू में डाला गया है, क्योंकि इसको थ्रेट है हंटिंग से और इसकी जो हैबिटेट है वो डिस्ट्रॉय हो रही है, इस वजह से इसको अलग अलग कैटेगरी में डाला गया ताकि हम इसको प्रोटेक्ट कर सकें। तो इसमें आपकी सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाएगी और इसका आंसर बनेगा आपका वन ओनली। वेरी गुड जिसने आंसर दिया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका न्यूरोसिस्टिसर्कोसिस, ये एक डिजीज है, तो इसके रिगार्डिंग आपको दो स्टेटमेंट्स दी हैं, आपने इसमें से आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। ये रिसेंटली न्यूज में थी ये वाली डिजीज, तो आपने इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। पहली स्टेटमेंट ये है कि ये एक जूनोटिक डिजीज है। अभी मैंने आपको जूनोटिक बताया कौन सी डिजीज होती है, जो कि एनिमल्स से ह्यूमन में ट्रांसफर हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है कि जिनको भी न्यूरोसिस्टिसर्कोसिस होगा वो बाकियों को ये डिजीज स्प्रेड नहीं कर सकते। मतलब एक बार अगर एनिमल्स से ये ह्यूमंस में आ गई तो ह्यूमन टू ह्यूमन ये डिजीज ट्रांसफर नहीं हो सकती। आपने बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। हाँ जी, no idea, okay then I will give you the idea. ठीक है, तो आपकी यहाँ पे जो न्यूरोसिस्टिसर्कोसिस है बिल्कुल ये एक जूनोटिक डिजीज है। जो पिग्स होते हैं ये डिजीज पिग्स से हमारे अंदर आ जाती है, ठीक है। एक बार अगर न्यूरोसिस्टिसर्कोसिस हो जाता है किसी पर्सन को तो वो दूसरे पर्सन को ट्रांसमिट नहीं कर सकता। लेकिन यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ कि ये कैसे होता है। फॉर एग्जाम्पल ये एक पिग था और एक इस पिग का जो पोर्क होता है, जो इसका फ्लैश होता है, अगर ये एक ह्यूमन ने खाया तो अगर इस पिग के अंदर जो आपका टेप वर्म है अगर उसका लार्वा प्रेजेंट होगा तो ये इसका मतलब ये पिग इन्फेक्टेड है, ठीक है। और इसके पोर्क में, पोर्क के अंदर भी इसका लार्वा होगा, ठीक है। और ये लार्वा अगर ये पोर्क किसी पर्सन ने खाया तो इसकी ह्यूमन की इंटेस्टाइन में चला जाता है। ये जब इंटेस्टाइन में चला जाता है तो अल्टीमेटली ह्यूमन के फीसिस के थ्रू इसका लार्वा दोबारा से बाहर आ जाता है और ये दोबारा से ये एक लाइफ साइकिल बना लेता है। मतलब इस इस प्रोसेस को, इस डिजीज को हम टीनियासिस कहते हैं, ठीक है। जो टीनियासिस होती है वो ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसफर हो सकती है, लेकिन अगर एक बार ये लार्वा किसी के ब्रेन में चला जाए तो इसको हम कहते हैं कि इसको न्यूरोसिस्टिसर्कोसिस हो गया है, ठीक है। और ये neurocysticercosis human to human transfer नहीं होता। I hope आपको समझ में आया होगा। मैंने ये बताया है कि जो आपका टेपवर्म है उसके रिगार्डिंग दो डिजीज हैं, एक है टीनियासिस और दूसरा है न्यूरोसिस्टिसर्कोसिस, ठीक है। जो टीनियासिस होता है वो ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसफर हो सकता है, ठीक है। इसका एक लाइफ साइकिल होता है कि ह्यूमंस के फीसिस में ये जो लार्वा है वो निकलता है और उसके बाद जो पिग है उसके ऊपर फीड करता है, फिर पिग के फ्लैश के अंदर चला जाता है, फिर जब भी ह्यूमंस पोर्क खाते हैं तो उनके अंदर दोबारा से आ जाता है। लेकिन अगर एक बार ये लार्वा किसी के ब्रेन के अंदर चला जाए तो उसके जो न्यूरल सिस्टम है उसको इफेक्ट करता है, तो इस डिसीज को हम न्यूरोसर्कोसिस कहते हैं और ये ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसफर नहीं होती है, ठीक है। और बाकी ये ज़ूनोटिक डिजीज है क्योंकि ये पिग से हो रही है, ऑफ कोर्स पिग से ह्यूमंस में आ रही है, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि गेमिंग एडिक्शन, जो आजकल बच्चे बहुत ज़्यादा गेम्स खेल रहे हैं वो एडिक्ट हो जाते हैं उस चीज़ के लिए, तो उसके रिगार्डिंग दो स्टेटमेंट्स आपको दी हैं क्योंकि अभी रिसेंटली ये न्यूज़ में था, तो आपने बताना है इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट स्टेटमेंट है कि जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने गेमिंग डिसऑर्डर को अपने मेंटल हेल्थ कंडीशंस के अंदर इंक्लूड कर दिया है। सेकंड स्टेटमेंट है आपकी जो आपका डायग्नोस्टिक एंड स्टैटिस्टिकल मैनुअल है ऑफ मेंटल डिसऑर्डर्स, ये एक एसोसिएशन है, अमेरिकन की एसोसिएशन है जो कि ये निकालती है, तो उन्होंने अभी गेमिंग डिसऑर्डर को अभी क्लासीफाई नहीं किया है, तो आपने बताना है कि इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। हाँ जी, बोथ are correct, बिल्कुल सही, वेरी गुड एंड एस्पिरेंट, ठीक है। तो हम देख लेते हैं कि जो आपकी अमेरिकन साइकेट्रिक एसोसिएशन है वो ये एक ऐसे करके एक बुक टाइप्स निकालती है, अपनी एडिशंस निकालती है, जिसका नाम है diagnostic and statistical manual of mental disorder. तो उन्होंने जो फिफ्थ वाली है वो दो हज़ार तेरह में निकाली थी और उन्होंने गेमिंग डिसऑर्डर को अभी रिकॉग्नाइज नहीं किया। उन्होंने बोला कि अभी हम इसको क्लासीफाई नहीं करेंगे, अभी हम इसको डाल देते हैं कौन सी उसमें, a condition for further study, अभी इसके ऊपर और स्टडी होनी बाकी है, ठीक है। बाकी जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने इसको एक गेमिंग डिसऑर्डर को अपने मेंटल डिसऑर्डर वाली कैटेगरी में डाल दिया है, तो ये चीज आपने याद रखनी है।
बाकी गेमिंग डिसऑर्डर क्या होता है कि अगर कोई पर्सन बहुत ज़्यादा इंटरनेट की गेम्स वगैरह है, वीडियो गेम्स है, उसको खेलने लग जाए और वो अपनी जो रियल लाइफ है उससे बिल्कुल अलग हो जाए, ठीक है, अपनी वर्चुअल लाइफ में रहने लग जाए, तो उसको हम गेमिंग डिसऑर्डर कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका आत्मनिर्भर हस्तशिल्पकार स्कीम। उसके रिगार्डिंग आपको दो स्टेटमेंट्स दी हैं और आपने आइडेंटिफाई कौन सी करनी है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट। ठीक है, the scheme provides financial assistant to artisans, मतलब जो जितने भी आर्टिस्टिक लोग हैं उनको ये फाइनेंशियली असिस्ट करेगा, ठीक है, ताकि उनको इन टर्म ऑफ लोन्स, मतलब लोन प्रोवाइड करेगा ताकि वो अपनी इनकम को जनरेट कर सकें। सेकेंड स्टेटमेंट है आपकी कि ये जो स्कीम है वो ऑल ओवर इंडिया में लॉन्च हुई है, तो आपने बताना है इसमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। ठीक है, हम आगे देखते हैं। जो आपकी ये स्कीम है वो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में लॉन्च की गई है, तो ये ऑल ओवर इंडिया की स्कीम तो नहीं है, तो सेकंड स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाएगी। तो बाकी ये जो स्कीम है, ये जितने भी आर्टिस्टिक पर्सन हैं, अगर उनको अपना टैलेंट जो है वो बाहर निकाल के लेके आना है तो उसके लिए उनको कुछ ना कुछ मॉनेटरी रिक्वायरमेंट होती है, तो उसके लिए ये लोन्स प्रोवाइड करेंगे ताकि एक बार लोन प्रोवाइड करके वो अपना आर्टिस्टिक जो वैल्यूज हैं उसको ले सकें और उसको एक्सप्लोर कर सकें, ताकि वो अपने लिए इनकम को जनरेट कर सकें। ठीक है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल सही है, इसका आंसर बनेगा A, one only. Incorrect identify करनी है तो इसका सेकंड आंसर बनेगा। ठीक है, इनकरेक्ट आइडेंटिफाई करनी है इसमें स्टेटमेंट तो आपका वन नहीं बनेगा, टू ओनली बनेगा। ठीक है, बी। ओके, तो ये अनाउंस की गई थी नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में आर्टिस्टिक्स पर्सन के लिए, और ये कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च की है ये भी आपने याद रखना है, कई बार मिनिस्ट्रीज पूछ ली जाती हैं आपसे। Ministry of development of north eastern region. तो ये फाइनेंशियल असिस्टेंट प्रोवाइड करेगी, in terms of loan provide करेगी, ताकि जो भी आर्टिस्टिक आर्टिस्टिक पर्सन है वो अपने जो भी टैलेंट है उनका उसको एक्सप्लोर कर सकें और उसके थ्रू अपनी इनकम जनरेट कर सकें। तो उसमें कोलेटरल फ्री लोन दिया जाता है। कोलेटरल फ्री फ्री लोन का मतलब ये होता है कि ऐसा लोन जिसके बदले में हमें कोई चीज गिरवी नहीं रखनी पड़ती। ठीक है, तो six percent annum per annum पर ये इंटरेस्ट रेट पर लोन दिया जाता है। अगर कोई पर्सन रेगुलरली अपना जो इंटरेस्ट है, जो अपना लोन है उसकी रीपेमेंट कर रहा है, तो उसको एक परसेंट की छूट दी जाएगी। ठीक है, ओके। नेक्स्ट स्टेटमेंट है आपका प्रियम्बल के रिगार्डिंग। तो उसके रिगार्डिंग आपको दो स्टेटमेंट दी है, आपने इसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है कि जो आइडियल्स ऑफ प्रियम्बल हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, वो सबसे पहली बार जवाहरलाल नेहरू ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के द्वारा दिए गए थे। जो सेकंड स्टेटमेंट है आपकी कि it was adopted in our constitution on twenty six January nineteen fifty, तो जो प्रियम्बल है वो उन्नीस सौ पचास छब्बीस जनवरी को अडॉप्ट किया गया था। तो आपने बताना है इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट इनकरेक्ट है। हाँ जी, कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? हमारा प्रियम्बल कब अडॉप्ट किया गया था?
ठीक है, तो आपका जो नेहरू जवाहरलाल नेहरू जी ने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन दिया था तो उसमें उन्होंने प्रियम्बल की नींव रखी थी एक तरह से। तो ये जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है वो तेरह दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स को जवाहरलाल नेहरू जी ने दिया था असेंबली में, ठीक है। तो इसीलिए, और जो आपका प्रियम्बल है वो कब एडॉप्ट हुआ था, twenty six day November nineteen forty nine, मतलब छब्बीस नवंबर को नाइनटीन फोर्टी नाइन को ये अडॉप्ट किया गया था। तो इसीलिए आपकी जो सेकंड स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है। तो इसका आंसर आपका क्या बनेगा, बी। ठीक है, इनकरेक्ट आइडेंटिफाई करनी थी हमने इसमें से। बाकी जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन जब बन रहा था तो उसके लिए एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई गई थी जिसके अंदर नेहरू जी ने तेरह दिसंबर को ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पास किया था। उन्होंने बोला था कि हमें ऐसा हम ऐसा इंडिया बनाएंगे जो रिपब्लिक हो, होगा, डेमोक्रेटिक होगा, हम हर एक पर्सन को उनके फंडामेंटल राइट्स प्रोवाइड करेंगे और जो बैकवर्ड क्लासेस हैं उनके राइट्स को हम सेफगार्ड करेंगे, ठीक है। और बाकी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है उसके रिगार्डिंग कुछ कुछ ऐसी चीजें हैं जो डायरेक्टली आपके पेपर में पूछ ली जाती है कि जैसे सबसे पहले जो फर्स्ट मीटिंग है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की वो नाइन्थ दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स में करी गई थी। तो टेम्परेरी पीरियड के लिए उन्होंने डॉक्टर सच्चिदानंद जी को प्रेसिडेंट अपॉइंट कर दिया था। फिर दोबारा से आपकी इलेक्शंस हुई थी ग्यारह दिसंबर को, तो उस टाइम पे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को प्रेसिडेंट अपॉइंट किया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का। और जो आपके वाइस प्रेसिडेंट है वो थे एच सी मुखर्जी। जो सर बी एन राव जी है वो कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर थे हमारे। तो आपको डायरेक्टली ये एक एक नंबर में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं स्टेटमेंट वाइज, ठीक है। और बस यही था। बाकी मुस्लिम लीग ने पार्टिसिपेट नहीं किया था फर्स्ट मीटिंग में जो आपकी नाइन्थ दिसंबर को हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है आपकी global multi dimensional poverty index के रिगार्डिंग, ठीक है। उसके लिए आपको तीन स्टेटमेंट्स दी हैं, आप में आपने इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। फर्स्ट स्टेटमेंट है कि इस इंडेक्स को वर्ल्ड बैंक निकालता है। सेकंड स्टेटमेंट है कि इसके अंदर हेल्थ, एजुकेशन और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कुछ ऐसे इंडिकेटर्स हैं जिसको हम यूज करते हैं ताकि हम मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी को आइडेंटिफाई कर सकें, ठीक है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है आपकी कि हर एक इंडिकेटर जैसे हेल्थ हो गया, एजुकेशन हो गया और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग हो गया, हर एक को इक्वल वेटेज दी जाती है। तो आपने बताना है कि इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है नाइनटीन फोर्टी नाइन में, ठीक है। Okay, let's see the answer. जो आपका global multi dimensional poverty index है वो आपका वर्ल्ड बैंक नहीं निकालता, वो यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम किसके साथ मिलके निकालता है, Oxford poverty and human development initiative के साथ मिलके निकालता है, ठीक है। ये दो हज़ार दस से निकाला जा रहा है।
बाकी इसमें कुछ क्राइटेरिया होते हैं, जैसे हम हेल्थ को वन थर्ड वेटेज प्रोवाइड करेंगे, एजुकेशन को वन थर्ड वेटेज प्रोवाइड करेंगे, लिविंग स्टैंडर्ड को हम वन थर्ड वेटेज प्रोवाइड करेंगे, मतलब इक्वल वेटेज is given है यहाँ पे। हेल्थ में हम देखेंगे कि न्यूट्रिशन कितना है और चाइल्ड मोर्टेलिटी कितनी है। चाइल्ड मोर्टेलिटी का मतलब होता है कि जब एक बच्चा अपनी बचपन में ही उसकी डेथ हो जाती है, उसको हम चाइल्ड मोर्टेलिटी कहते हैं। नेक्स्ट है आपका कि कोई पर्सन की ईयर्स ऑफ स्कूलिंग कितनी है, उसकी स्कूल की अटेंडेंस कितनी है। बाकी लिविंग और लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड में हम देखेंगे कि उनके घर में कुकिंग ऑयल प्रेजेंट है, सैनिटेशन अच्छा है कि नहीं, ड्रिंकिंग वाटर अवेलेबल है कि नहीं, तो ये सब चीज़ें देखेंगे। ठीक है, तो इसमें तीनों स्टेटमेंट I guess, हाँ जी, फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाएगी, वर्ल्ड बैंक नहीं निकालता। बाकी सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, तो आपका इसका आंसर बनेगा सी, टू एंड थ्री। ठीक है, तो बाकी ग्लोबल डाटा यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है कि वन पॉइंट थ्री बिलियन जो लोग हैं ग्लोबली वो मल्टी डायमेंशनली पुअर हैं। ठीक है, और सबसे ज़्यादा जो चिल्ड्रन हैं अंडर एज एटीन, वो आधे से ज़्यादा बच्चे, मतलब जो सबसे ज़्यादा जो पॉपुलेशन है उसमें से आधी जो पॉपुलेशन है वो अंडर एटीन की है, जो क्या है मल्टी डायमेंशनली पुअर है। ठीक है, और सबसे ज़्यादा पुअर जो है पचासी परसेंट सब सहारन रीजन में, अफ्रीका वाला जो ऊपर वाला रीजन है वहाँ पे लाई करते हैं, और सरसठ जो परसेंट वो हैं वो मिडिल इनकम कंट्रीज में लाई करते हैं। मिडिल इनकम कंट्रीज मतलब जो भी आपकी डेवलप डेवलपिंग कंट्रीज हैं अभी जो डेवलप हो रही हैं, ठीक है, उसमें। ओके, स्मार्ट सिस्टम के रिगार्डिंग जो कि डी आर डी ओ ने लॉन्च किया था, तो यहाँ से आपको एक और चीज़ पता चल गई, स्टेटमेंट में ही दे दिया हमने, क्वेश्चन में ही दे दिया कि जो स्मार्ट सिस्टम है वो आपका डी आर डी ओ ने लॉन्च किया था। तो उसके रिगार्डिंग आपको दो स्टेटमेंट्स दी हैं, आपने इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। Under this schemes the torpedo is launch from supersonic missile system, कि ये एक ऐसा सिस्टम है जिसके अंदर हम टॉर्पीडोज को लॉन्च करते हैं, ये एक सुपरसोनिक मिसाइल सिस्टम है। नेक्स्ट है आपका कि this missile system is canister based. Canister based मतलब ये एक वेसल में टॉर्पीडो को डाला जाता है और उसके ऊपर ये बेस्ड है, वहां से ये लॉन्च किया जाता है। तो आपने इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। हाँ जी, क्या स्टेटमेंट इसमें से करेक्ट होगी? ठीक है, देख लेते हैं। जो आपका स्मार्ट सिस्टम है उसको हम supersonic missile assisted release of torpedo torpedo भी कहते हैं। जो आपके टॉर्पीडोज होते हैं ना, जो आपकी अंडरग्राउंड सबमरीन्स होती हैं, उसमें से एक ऐसे कुछ ऐसे निकलता है जिसको हम टॉर्पीडो कहते हैं, और हम वो जो हमारी आ, आ, मतलब किसी के अगेंस्ट हम इसको रिलीज करते हैं ताकि हम उस किसी को डिस्ट्रॉय कर सकें, जो एनिमीज वगैरह हैं उसके अब ऊपर ये लॉन्च कर सकें। तो ये जो टॉर्पीडो होती है वो एक पर्टिकुलर डिस्टेंस तक ही ट्रेवल कर सकती है। तो डी आर डी ओ ने क्या किया, एक सिस्टम बना दिया। क्या था ये? Smart system. इसके अंदर हमने टॉर्पीडो डाल दी, एक ऐसा कैनिस्टर बेस्ड सिस्टम बना दिया, उसके अंदर हमने टॉर्पीडो डाल दी।
और ये जो टॉर्पीडो है वो सुपरसोनिक स्पीड पे ट्रैवल करेगी। सुपरसोनिक स्पीड का मतलब होता है जो आपकी साउंड की स्पीड होती है उससे बहुत कहीं ज्यादा स्पीड, ठीक है। इस स्पीड पे ये ट्रैवल करेगा ताकि जो इसकी लिमिट थी कि पहले ये यहीं तक जा सकता था, अब इसकी जो लिमिट है वो एक्सटेंड हो गई है कि अब ये बहुत दूर तक जा सकता है, ठीक है। तो ये डी आर डी ओ ने ये सिस्टम लॉन्च किया है। तो I hope आपको समझ आ गया होगा। जैसे कि torpedo with range of few kilometre, जिसकी फ्यू किलोमीटर्स की रेंज है, अब वो बहुत ज्यादा दूर डिस्टेंस तक हम लॉन्च कर सकते हैं। तो ये एक कैनिस्टर बेस्ड सिस्टम है, ठीक है। तो इसमें आपकी दोनों स्टेटमेंट्स आपकी करेक्ट हो जाएंगी, इसका आंसर सी बनेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स के डिबेंचर्स जो होते हैं उसके रिगार्डिंग। जो फर्स्ट स्टेटमेंट है कि ये एक ऐसे डेप्ट फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है जो कि कंपनीज यूज करती हैं to raise short to medium term capital. Second statement है आपकी इसके रिगार्डिंग, देखो आपने करेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करनी है। जो आपकी सेकंड स्टेटमेंट है कि it can not be converted into shares और इक्विटीज। जो आपके नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स होते हैं उसको हम शेयर्स और इक्विटीज में कन्वर्ट नहीं कर सकते। जो थर्ड क्वेश्चन है आपका कि they have, just wait, कि they have a fixed tenure and investor receive regular interest at a certain rate. इसका एक फिक्स्ड टेन्योर होता है और इसमें जो इंटरेस्ट रेट होता है, जो भी इस डेप्ट को बाई करता है तो उसको सर्टेन uh, रेट पे अपना इंटरेस्ट मिलता रहता है। तो आपने बताना है कि इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। हाँ जी, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? डेप्ट इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं, एक बार मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पे, जो आपकी डेप्ट इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो मीडियम और शॉर्ट टर्म के लिए डेप्ट इंस्ट्रूमेंट वो नहीं होते हैं, तो ये लॉन्ग टर्म के लिए होते हैं। तो आपकी फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो जाएगी और इसका ये जो सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट है ये सही है, तो आपका इसका आंसर सी बनेगा। एक बार देख लेते हैं कि हम डेप्ट इंस्ट्रूमेंट क्या होते हैं, non convertible debt instrument. For example कोई एक कंपनी है, ठीक है, उसको पैसे चाहिए तो वो क्या करेगी, पब्लिक में अपने डेप्ट इंस्ट्रूमेंट्स निकालेगी। तो लोग क्या करेंगे, इसको इन डेप्ट इंस्ट्रूमेंट को खरीदेंगे। तो that means ये डेप्ट्स जो हैं कुछ ऐसे सर्टिफिकेट्स हैं जो कि इशूअर को मिलते हैं अब पैसे देने के बजाय। मतलब एक इशूअर, मतलब मान लो मैंने किसी कंपनी का एक डेप्ट खरीदना है, डेप्ट इंस्ट्रूमेंट खरीदना है, तो मैं पैसे देकर डेप्ट इंस्ट्रूमेंट को खरीद सकती हूँ। अब नॉन कन्वर्टेबल डेप्ट इंस्ट्रूमेंट का मतलब ये है कि ये जो डेप्ट इंस्ट्रूमेंट है वो शेयर्स में कन्वर्ट नहीं हो सकता। शेयर्स का मतलब है मुझे उस कंपनी के शेयर्स नहीं मिलेंगे, ठीक है, तो ये उसमें कन्वर्ट नहीं हो सकता, ठीक है। बाकी ये जो है हम लॉन्ग टर्म के लिए निकालते हैं, ये जो डेप्ट इंस्ट्रूमेंट है कोई भी कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए निकालती है, मतलब जैसे काफी काफी सालों के लिए, और आपको बता दिया जाता है कि इस इस डेप्ट इंस्ट्रूमेंट के ऊपर इतना इंटरेस्ट रेट मिलेगा, तो वो आपके ऐसे क्वार्टरली या मंथली आपका जो इंटरेस्ट है वो आता रहता है, ठीक है, आपके डीमैट अकाउंट में।
तो I hope आपको समझ में आया हो गया होगा यहाँ तक। आपके जो भी करंट अफेयर्स हैं आपको अप्रोच भी पता लगी होगी कि हमें करंट अफेयर्स को कैसे अप्रोच करना है, कौन सी स्कीम लॉन्च हुई है, उसकी कौन सी मिनिस्ट्री है, ठीक है, रिसेंटली कौन से जो भी वेसल्स थे, कौन से फेस्टिवल्स थे, क्या चीज़ न्यूज़ में थी, तो उसके रिगार्डिंग ऐसे नॉर्मल से क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं आपसे, ठीक है। तो इसके लिए आपने डेली के जो करंट अफेयर्स हैं अगर आप करते रहोगे तो आप ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। और स्पेशली अगर आप डेली के करंट अफेयर्स सिर्फ रीड कर रहे हो, उसको आप अप्लाई नहीं करके देख रहे हो क्वेश्चंस के वे में, तो आप मेरे हिसाब से आपको थोड़ा सा उसमें डिफिकल्टी आएगी, ठीक है। बाकी नथिंग is impossible, आप कुछ भी कर सकते हो पढ़ाई के मामले में, ठीक है जी। Okay, thank you so much, thank you for your patience. Next class में मिलते हैं फिर हम, ठीक है, बाय बाय, टेक।